पिता, स्वर्ग और पृथ्वी के प्रभु, मैं तेरी स्तुति करता हूँ, क्योंकि तूने इन सब बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छिपाकर निरे बच्चों पर प्रकट किया है। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 11 पद संख्या 25। आज का शुभ संदेश प्रभु दया और अनुकंपा से परिपूर्ण है। प्रभु दया और अनुकंपा से परिपूर्ण है। क्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको जय यीशु। आज का पहले पाठ में निर्गमन ग्रंथ से मूसा के बारे में हम सुनते हैं, किस प्रकार मूसा प्रभु यीशु, प्रभु ईश्वर का दर्शन करते हैं। ईश्वर कहते हैं, मैं तुम्हारे पिता का ईश्वर हूँ, इब्राहिम, इसहाक तथा याकूब का ईश्वर। प्रिय विश्वासियों, ईश्वर हमें किसी रूप से प्रस्तुत हो सकते हैं, जैसे मूसा के लिए उस आग के रूप में प्रस्तुत हुए। जब भी वो आग नहीं बुझा, यानी वो ईश्वर मूसा के द्वारा अपनी प्रतिज्ञा को लोगों तक पहुंचाना चाहते थे, लोगों को अपने साथ रखना चाहते थे। मूसा को ईश्वर ने अपना प्रतिनिधि बनाकर ईश्वर ने लोगों के सामने भेजा। भले वो कठिन काम था, लेकिन मूसा ने आह कहा, क्योंकि ईश्वर उनके साथ रहे। ईश्वर उन्हीं लोगों को बुलाते हैं जो विश्वास में पक्के हैं। ईश्वर उन्हीं लोगों के साथ, साथ रहते हैं जो वचन पर अपना कार्य करते हैं। ईश्वर उन्हीं के साथ रहते हैं जो ईश्वर का वचन को सुनकर उन पर चलते हैं। मूसा ने वही किया। मेरे विश्वासियों, आज प्रभु आपको और मुझे बुलाते हैं। प्रभु का वाणी जब आपके पास आते हैं, प्रभु का वचन जब आप सुनते हैं, किस प्रकार उस वचन पर चलने के लिए आप कोशिश करते हैं, किस प्रकार हम प्रभु का वचन को अपने जीवन का अंग, अंग बनाते हैं, ये आज पूछना है।
जैसे ही संत मत्ती के सुसमाचार में प्रभु यीशु मसीह ईश्वर को धन्यवाद देते हुए कहते हैं, ईश्वर स्वर्ग पृथ्वी के सृष्टिकर्ता, मैं तेरी स्तुति करता हूं क्योंकि तूने इन सब बातों को ज्ञानियों और समझदारों से छुपाकर निरीह बच्चों पर प्रकट किया है। जी हाँ, क्योंकि वही लोग प्रभु को अपना सकते हैं, पृथ्वी में प्रश्न नहीं पूछते हैं। इसलिए संत पौलुस भी कहते हैं अपने पत्र में, ईश्वर ने उन गरीबों को बुलाया, अज्ञानियों को बुलाया, बेचारों को बुलाया, ताकि वो ज्ञानियों को नीचा गिरा सकें, ज्ञानियों को नीचा दिखा सकें। विश्वास में मेरे प्यारे भाई और बहनों, क्या मैं प्रभु का वचन सुनकर उस पर कार्य करने के लिए कोशिश करता हूं? मेरे अंदर प्रभु का वचन कहां पे रम जाता है? आइए मनन चिंतन करते हुए प्रभु से शक्ति, कृपा, आशीष मांगे। हम भी मूसा के समान उस वचन को सुनकर उसमें कार्य में लागू करने के लिए कोशिश करें। आमीन।